हेई कोरियन जग्या वीवर्स आज हम बात करने वाले हैं लव लाइक दे ग्यालेक्सी एपिसोड फिप्टीवन की सो लेट्स किट स्टार्टिग मैजस्टी बुई के पास आकर कहता है बच्चे पताओ मुझे तुम्हारा नाम क्या है वो ही अपना नाम हो वुशांग बताता है मैजस्टी रोते हुई कहता है हो वुशांग तुम हो वुशांगों वे रोते हुए उसे गले लगा लेता है और उससे सौरी बोलता है मैं लेट हो गया बच्चे तुमने कितना कुन्चेला और सहा है वो ही कहता है मैंने जो भी किया वो माफिलायत नहीं है बट मैंने अपना पदला अकेले ही लिया है I hope Majesty आप मेरी क्राइम की सजा उन्हें ना दे जिनने मैं प्यार करता हूँ Majesty कहता है तुमने कहा कि तुम अकेले हो बट मेरा क्या? मैं तुमारी चिंता करता हूँ उसका क्या? वो ही कहता है मैं बस मरना चाता हूँ ताक ही मैं अपने पैरेंट से मिल सकूँ Majesty उसे गले लगाता है तब ही जो उटकर कहता है जैनल हूँ सही कह रहे है आप इन्हें लॉग के हिसाब से मरवा दे Majesty कहता शाड़ आप तुम ड्रामे बाद तुमने अगर अपने मूँ बंद नहीं किया तो मैं तुम्हें यहीं मरवा दूँगा जो कहता है मैं Imperial counselor हूँ मैं बस अपने duty कर रहा हूँ अगर आप मुझे मरवाना चाते है भी तो मैं request करता हूँ कि आप जनर्र हूँ को पनिश दरूर करें Majesty खड़ा होता है और उसे एक लात मार देता है जो मूँ के बल गेर जाता है Majesty फिर से लात मार कर कहता है जी के ठंके हो क्या तुम वो उसे फिर से लात मारता चला जाता है तब ही wife यूँ उसे रोकती हो कहती है आप शान्त हो जाए आप imperial court में हो आप यहां लड़ाई नहीं कर सकते हो Majesty कहता है मुझे गुस्ता आ रहा है यह पहली बार नहीं है यह लोग law का हत्यार बना कर अपना बदला पूरा करते है और खुद को सही बताते है यूँ कहती है आप emperor हो तो imperial court का protocol वो follow करना ज़रूरी है जो agree करता है यूँ कहती है मैं एक lady हूँ मैंने पढ़ा कि father का revenge लेना यह कैसी चीज़ है जिसे resolve नहीं किया चासकता जर्नल होने अपने father का revenge लिया माना यह unforgable crime है पर यह excusable है majesty हमारे देश हमेशा से ही लोगों की बलाई करने के लिए ही रहा है अगर हमने जनरल हो को मार दिया तो हम इन जैसे जूडिफुल और बच्चों को खो देंगे majesty हैंग की बातों को सही टहराता है और कहता है पादर का बदला कभी resolve नहीं हो सकता जैसे एंग ने justice दिया वो जनरल को मार कर जूडिफुल यह इंपीरिल कोट है एक औरत का state of airs में तकल अंदाजी का ना ठीक नहीं यूँ उसे रोकतो है क्या थी है मैं majesty के साथ लड़ाई में गई थी तुम असबक official भी नहीं बने थे तुम मेरी बात को मना नहीं कर सकते इसलिए मेरे औरत होने पर question या फिर target कर रहे हो तुम कितने गिरे हो हो जू कहता है मैं जुकने वाला नहीं हो मैं बस तभी यू जू के पाद जाकर उसे लाथ मारती है जू माके वाल फिर से के जाता है सभी देखके हैरान हो जाते है यू कहती है मैं censorate की इज़त पचाना चाती हूँ मैजिस्टी यू को पकरता है वो कहती है पर तुम उस इज़त को खोना चाती हूँ हाँ यू कहता है लिंगी मल गया लिंग बुई बस उसे फसा रहा है कोई evidence है क्या तब ही अवाज आती है है यू आन शैन आकर कहता है लिंगी की वाइब मैडम चुनियों ने एक मूर्ती बनाई थी जो मैडम रुयां को नोने गिफ्ट की उस मूर्ती में वो letters मिले हैं जो लिंगी और पैन कुन ने एक दूसरे को लेके है हमें पता चला कि वो दूसरे अपरली से मिले होएते ताकि मदद ना आ सके और गो सिटी गिर जाए मैजिस्टी सभी evidence को देखता है और कहता है देखो इसे ठंक से देखो इसे वो से पेक देता है जो सभी evidence को देखता है जी क्यादा है लिंगी और पैन कुन ने कंट्री गो दोका दिया जिसकी वज़ा से गो सिटी गिर गई ये माफी लायक नहीं है मैं request करता हूँ कि लौ का सही यूज़ किया जाए जो क्याता है बले ये लिंगी मने लायक था जनरल हूँ ने tiger seal को चुराया और soldier का यूज़ किया इससे armies में problem हो गई ये serious crime है इसकी तो punishment मिलनी चाहिए तभी third prince कुस्से में आकर कहता है punishment हो तुछ तुमें मिलनी चाहिए कोई आओ इसका रोप उतारो और इससे लेकर जाओ जू जैसे ही कुछ कहता है majesty कहता है क्यूँ third prince कहता है father जब मैं जी शेंग को पचा रहा था तब जनरल जू उन्हें माना चाहते थे मुझे कुछ गरवर लगी तब मैंने interrogate किया वो इसने सब बता दिया कि जू फैमिली को emperor ली के लोगों से bribe मिली है वो किसी भी केमत पे जीशन को मरवाना चाहते है उन्हें लगा कि god of war लिंग बूई अगर मर गिया तो वो तब बबारा से इस empire पे कबज़क करी लेंगे जो कहता है मैं इनुसेंट हो मैं emperor ली के लोगों को नहीं जानता तरफिस कहता है तुम अभी भी मना कर रहे हो तुम कैसे नहीं जानते जब तुम 10,000 कोईं अपने घर में चुपा रहे हो जो तुमें त्यान वेस्टोरों से मिले है तुमारी सैलरी इत्ती तो नहीं है है ना त्यान श्यू एंपरेल ली का वेफादार था वे एंपरेल ली के हाद और डेथ के बाद वो तुसे नहीं जे रह रहा था वो यहाँ बिजनस भी चलाता था वो बस मौका डूड़ा था वो त्यान वेस्टोरों में चुपा था और कई ओफिशल के साथ भी मिला हुआ था प्रिंस यौग और मार्केस यू भी उससे मिले हुए थे मुझे लगता है त्यान शू कंट्री में डिजास्टर लाना चाता था जू कहता है उसने तो मुझे कहा कि वो बस भूगोई को मरवाना चाता है क्योंकि उसकी उससे जाफती दुश्मिनी है पट मैं नहीं जानता था कि वो एंपरली का आदमी है मैं इनसेंट हूँ मैजिस्टी मैजिस्टी कहता है तुम अभी में बना करें यूआशन कहता है जू को पनिश करें सभी ओफिशल एगरी करते हैं मैजिस्टी गाट को पुला के उसे इंटरोगेशन के लिए बेज देता है और कहता है यह मरे याज जी है आरन के है गाट उससे लेकर जाते है जू चिला के कहता है मैजिस्टी मैं इनसेंटो मैजिस्टी यहाज जी कहता है अब त्यान शू कहा है पैर प्रिंस कहता है उसके जासूर हल जगह है इस दिए मैंने आपको रिपर्ट नहीं किया बट मैंने त्या रेस्टों में रेट लगा दी बट मैं लेट हो गया जब मैं वहाँ गया वहाँ सब खाली था बट मुझे कोछ आविनेस मिले है कि कैसी हो वो प्लानिंग और प्ला जिस्ते क्राउन प्रिंस तुवारा फैस गया तुम चाहते क्या थे धर प्रिंस कहता है जी शेंग के पास कोई और आस्ता नहीं था उसने टाइगर सील कर यूज इसली किया क्योंकि वो डेस्परेट था मैजिस्टी कहता डेस्परेट वेवकों समस्ते हो गया मुझे मैंने प्रिंस से पूछा उसने पताया कि उसके पास पेग टाइगर सील है उसकी टाइगर सील मार्केस यूनित चुना ली जी शेंग ने तब पताया भी नहीं उसने वो सील रखी और छुपा ली जिसकी वज़ा से बताओ तुम दोनों कप से मिले ओ थर प्रिंस कहता हां ब्रदर Crown Prince की position के लायक नहीं है वो country पे रूल करने लायक भी नहीं है Majesty कहता है बस करो अगर वो लायक नहीं है तो तुम हो क्या तुम्हारा brother कितना भी लायक नहीं हो पर वो तुमसे ज़्यादा generous और नरम दिल है फ़र प्रिंस कहता है, एंपरर कभी भी जेनरिस और नरम दिल नहीं होता, उसे रूल करने के लिए रीजन चाहिए, जो लायक नहीं है, ब्रेदर उन्हें पोजीशन दे देते हैं, इसलिए राव बेंड कर केस हुआ, क्या नरम दिल होना अच्छी बात है, मैजिस्टी कुछ में बिताया, इस पैलेस पे सारा काम मैंने कुछ टाइंग देखा, पट अगर वह एंपरेब बनेंगे, तो मैं पॉलिटिकल पावर और अथियोरिटी उनसे चील लूँगा, क्या आप ऐसा देखना चाहते हैं, मैजिस्टी कहता है, तुम्हारे पास मौका था, पट पिर भी तुमने पॉलिटिकल पावर और अथियोरिटी उससे चीली क्यों नहीं, वो ही कहता है, मैं बस आपके साथ लॉयल हूँ, इसलिए मैंने किसी की जगा लेने के बारे में नहीं सोचा, मैं कंट्री की सेथ्टी और स्टेबलिटी के लिए अंग्रेटफुल बनने को तयार हूँ, बड़ क्राउन प्रिंस एंपरेर बनने के लायक नहीं है, तब ही एंपरेस कहती है, सही का तुमने, वो अंदर आके कहती है, जी शेंग ने बिल्कुल सही का, मैजिस्टी तुमने गलत क्राउन प्रिंस को चुना है, वो इंकॉंपरेटिंट और अंबिशिस न तुमने जो कहा, सब सही है, तुमने महान काम के लिए अपने प्याव को छोड़ा, बड़ जब तुम चैंगेन मार्किस रेजिदेंस में अकल हुते, क्या तुमने शावशेंग को छोडने का पहले से ही डिसाइड कर लिया था, वो इंपरेस कहती, क्या वाकई में तुम रि जिशेंग, एंपरेस शावशेंग को अंदर बुलाती है, शावशेंग अंदर आती है, वो ही गता है शावशेंग, जो मेरे मन में था, मैंने सब तुमें बता दिया, मैं माफी मांगने लायक नहीं, पर आप ड्रॉस्ट यूँँ कि तुम मुझे समझोगी, शावशेंग क से आई हूं मैं कम पड़ी लिखी और अलग ही बिएव करती हूं मैं चेनरल हूं के लायक नहीं हूं सो आप इस दिश्टे को तोर दें वो यह रोके कहता है मुझे तो एक्स्प्लेंग करने दो शावशिंग कहती है बच्पन से बेरा लग अच्छा नहीं है जब तक मैं तुम कि नहीं हो सकता कि कोई मेरे साथ अच्छे से भेव करेगा मैं तुम्हें पसंद करूँ मैंने किया तुम पर भरोसा भी किया तुमने क्या किया मैंने कहा था कि अगर तुमने मुझे छोड़ा तो मैं तुम्हें कभी माप नहीं करूँगी तुम हाटलेस हो तो मैं अपने ज है रोइन ऐसे कहता है तुम घर जा रहे हो क्या बूरी ने कुछ कहा उसने जो कुछ किया तो है corona prince को उनकी position ऑर अम्प्रेस को उनकी position से हटाना दे शाओष máximo कहती है तुम बिलकार में परिशान हो रहे हो ऊंप्रेस को उनकी से मैजिस्टी इसलिए इटा रहे हैं क्योंकि वो पैलिस में रहना नहीं चाहती है क्राण प्रिंस और एंप्रिस की पोजिशन दो तलवार पर लटकी है वो तक गए और मैं भी अब यहां रहना नहीं चाहती वो यह कहकर चली जाती है युआ शेहन उसे जाप वे दिखता है यहां एंप्रिस बैठती है मैजिस्टी कहता है तुम क्या कर रही हो वे एंप्रिस सी इल देते होए कहती है क्राण प्रिंस इंकॉंप्रिंट और वीक है वो अच्छे एंपरन नहीं बन पाएगा क्योंकि मैंने उसे अच्छे से नहीं सिखाया आप उसे और मुझे अपने अपनी पुजेशन से हटा दे मैजिस्टी कहता तुम ऐसा क्यों करवा रही हो एंप्रिस कहती है मैंने पूरी जुंदगी सबकी बात मानी चाहे वो गलती क्यों ना थी उस वक्त तुम्हारी और वाइट थी बट अंकल हमारी शादी करवाना चाहते थे बट हमारी शादी आप दोनी क्या आप भी रिग्रेट नहीं करते क्राञ्परिंश मेरे फादर पर जए उसे वैसा होना चाहिए बट वह क्राञ्परिंश मेरा जैसे वह तलवाल की नोप पे बैटा ओ बिना हो जिन भी पारा मैजस्टी कहता है अगर उसे क्रा प्रींश नहीं बना तो में कु प्रिंस को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मैजिस्टी मना करता है एंप्रिस कहती है मैं इंकॉंप्रेटन्ट मदर हूं बच्चों को अच्छे से बढ़ा नहीं कर पाई क्राउन प्रिंस की जगह उसकी मदर होने के नाते मैं ब्लेम लेना चाती हो अगर मैंने अपनी पुजीशन छोड़ दी तो कोई भी उसे परिशन नहीं करेगा वो प्रिंस की तरह जिंदिगी जीएगा प्लीज आप मेरी विश्पूरी करें मैजिस्टी कहता है क्राउन प्रि बिशी धर डिक्लब मैने किसी को भी तुमारे से अच्छा तेका आई नहीं ऐम्परेस कहती है में रिडिक्लफ नहीं हूँ कई सालों से मैं आपको यू हैंक को मास्प्री करते रिकली और उसने मैं खुशी नहीं हो पाती। मैं बहुर जैलस हो खुषते में रहती थी यहीं नहीं एंप्रेस्ट बनना वेरे लिए एक टॉर्चर की समान है मैं समान नहीं मैं हद्बिन चाहती हूं जो मुझे प्यार करें तुम और हैंग खुशी से रहे मैं बस इसे देखी सकती थी मैजेस्टी कहता है मेरे दिल में तभी एंप्रेस कहती है अगर आप हमारे दिश्टी को मानते हैं तो मुझे इस बंदन से आजाब कर दे मैं एंप्रेस्ट रहना नहीं चाहती हूं ना की एंप्रेस्ट श्वान प्रीज मेरे रिक्वेस्ट मान के मुझे चैंगवे पैलस से निकाल दे मैजेस्टी सील फाइनरी एंप्रेस से परकर दिल रखके ले लेता है हुआ एंप्रिस ने अपनी पुजिशन खुदी छोड़ दी फ्राउंड प्रिंस अप्रिंस दॉंग हाई है पट यह शांत है अची बे सॉंग कहता है मुझे सब साही लग रहा है वो ना रो रही है पर ना ही ड्रामा कर रही है शाओगां कहता है किसने कहा वो ठीक है उस लेंग बुई के लिए जीएगा इसलिए उसने अपना नाम वुई ही रखा है शाओशाइंग बाहर आती है सौंग हुबुई की बात करता है और उसे बताता है कि उसने तुम्हारे लिए मैसेज पिजवाया है वो तुमसे आकरी बार मिलना जाता है चैंग शी रोपते तुम ठीको शाओशेंग एक पोटली शाओगॉंग को देती है और कहती है जैनल हुग को ये दे देना मेरी तरफ से मैं अंसे अब कभी भी नहीं पाऊंगी उन्हें पुरानी बातें भूलने को कहना मेरी तरफ से सियाब भी करना वो ये कहकर वहां से चली जाती है चैंग चैसी कहता है कहां जा रही हो क्या तुम्हें है जरुत है शाओशेंग के थी मेरी तो चिंता मत करो वह आखे पहली हो गई है शाओ यूवाने के कहती है पहले में चाहती कि वो तमीज में रहे पर अब तो वो बिल्कुली अलग इंसान बन गई है जब मैं पहले मस्ती मजाग करती थी उससे मुझे खुशी ही होती थी शिंग कॉंग क्या मैं शुरू से ही गलत थी शिंग कहती है बच्ची बड़े होते ही है एक मदर के नाते आपने वही चाहा हम अ यहां शॉषेंग जाती है तब शॉषेंग यहां उन्हें घूर जाग शाड़े हो इंप्रिससी दौकिन कहती है ऐसी चाहिए मुझे उन्हें अकेला छोड़ना नहीं चाहिए, वो से टी को बचाने के लिए आप और फादर, मुझे एक घर छोड़के गए थे न, हम अपनी ड्यूटी और लॉयल्टी नहीं छोड़ सकते, मैं सब समझती हूँ, इसलिए आप मुझे जाने दे, ताकि मैं अपनी को देख पाना इस दुनिया में मुश्किल है, जैंग फैमिली आपको एड्माय करती है, आप मैजिस्टी के प्यारे हूँ, इसलिए उन्होंने हमें छोड़ दिया, जब हमने आपकी उस दिम हेल्ट की थी, आप चिंता ना करें, यह एक डिप्रिंट मैटर है, आपकी किसमत उसके साथ खतम हो गई, तो आप कोशिश ना करी, वोई कहता है, शावशेंग में कुछ और कहा क्या, यहाँ चैंग यह कहती है, तुमने कहा, कि एम्परिस को तुमारी जुरत है, पर आपकी तवियत कई साल से ठीक नहीं है, उन्हें भी तो कोई चाहिए, तुम जाओ, मैं आप का ख्याल अच्छे से रख लूँगी, और कभी शादी नहीं करूँगी, शावशेंग कहती है, मदर मुझे जिती माती है, पर तुम भी वैसी हो यहाँ चैंगेंग कहती है, न्याँ न्यो, सुनो, तुमें अच्छा हस्बिन जरूर मिलेगा, जो यह तुमें वैल्यू करेगा, अपनी जिंदिए से मत सक्रिफाइस करो, यहाँ वोई पोटली खोलता है, और स्मेव वो सील होती है, यहाँ शावशेंग कहती है, किसने कहा, कि हस्बिन जरूरी है, अगर मुझे चाहिए होगा, मैं कोदी टून लोगी, अगर नहीं भी मिला, तो कोई पराद नही करती, मैं जानता था, कि वो ऐसी ही है, वो यह शावशेंग अपने अपने रास्ते और अपने अपनी मंजिल की तरफ आगे बरते हैं, बोनों अलग ही चाहते है, किसमत क्या रंग लाएगी, पता नहीं, शाव युवानी सब सोचती है, कि कोई भी चैंक्वी पैलस को छोड कि नहीं जा सकता, वो सभी बाते सोचती है, वो कहते है, शाव शेंग कभी वापस नहीं आएगी, वो वहाँ रहने जा रही है, चलो जल्दी, क्यारेंश निकालो, यहां सीमत गेट के अंदर शाव युवानी भी वहाँ पांचती है, वो भागती और शाव शेंग को तरते ह जैसे ही शाव युवानी कुछ कहती है, गेट बंद होता है, शाव युवानी चिक्की कहती है, यान याम मत जाओ, यान याम सौरी, वे गलत थी, वो रो जाती है, तब ही बहुत सारे फ्लैश पैक याद आते है, शाव शेंग को वो फ्लैश पैक याद आते है, जब अपने काम ली, अपने पारेंस से पहली बार मिली, वो सबी पहली याद करती है, जो उसने जरेंग फैमिली में बिताए, मारकेस रेजिडेंस में बिताए, शाव युआनी खोब रोती है, उसे अपने गलती का फाइनली ऐसास वो ही जाता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है, वो नियो नियो कहे कर रोती है, गेट फाइनली पन्त हो जाता है, वो बाहर बहुत रोती है, तब ही अपिसोड एंड होता है, है व्यूवर्स, इस वीडियो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब दिस चानल, तांक यू!